हेलो स्टुडिन्स, जेई मेन 2020 फेज वन पेपर्स के जो सल्यूशन्स है, इसके वीडियो सीरीज हम लोग लॉंच कर रहे हैं, इन सारे वीडियोस को हम अवंति गुरुकुल के यूट्यूब चैनल और अवंति गुरुकुल के एप पे अपलोड करेंगे, तो इनको एक्सेस क करने के लिए, आप हमारे चैनल पे ट्यून रहे हैं, यहाँ पे हम कुछ important questions को discuss करेंगे, अगर आपको सारे questions के detailed solution चाहिए, तो अवंति गुरुकुल आप को टाउनलोड कीजिए, तो आपने अभी chemistry का जो पहला question देखा, उस question में आपको E naught, copper 2 plus से copper का electrode potential दिया है, उसी तरह आपको copper plus से copper का electrode potential दिया है, और आपको question में ये पूछा है कि copper 2 plus से copper plus का potential क्या होगा, तो सबसे पहले ये जो आपका copper 2 plus से copper है, copper plus से copper, और copper 2 plus 2 copper, इन तीनों की reaction आपको लिखने आनी चाहिए, तो अगर मैं इन तीनों की reactions लिखू, तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, जो मेरा first वाला part है, copper 2 plus 2, delta G1 not लिखते था हूँ, फिर ये वाली reaction, second वाला part, जहाँ पे copper plus आपका एक electron gain करके copper बना रहा है, जो आपका delta G2 not हो रहा है, और हमें, हमें इस reaction का E not को डूढ़ना है, तो जब भी आपके पास ऐसी reactions हूँ, जहाँ पे final reaction में आपके पास electrons बच रहा है, तो हमेशा आप delta G not स proceed करिए, अगर आप E not से proceed करेंगे, तो आपका answer गलत होगा, क्यों, क्योंकि E not एक intensive property है, जबकि delta G not एक extensive property है, तो यहाँ पे इसको मैं कैसे करूँगा, तो अगर मैं अपनी required reaction देखूँगा, तो मैं क्या देख सकता हूँ, कि reaction के left hand side में, मेरा copper 2 plus है, और reaction के right hand side में copper plus है, त अकलब यह वाली reaction मेरी ऐसे ही रहेगी, लेकिन मुझे right side में क्या चाहिए, मुझे right side में copper plus चाहिए, तो इस reaction को मुझे reverse करना पड़ेगा, तो अगर इस reaction को मैं reverse करूँ, तो मुझे क्या मिलेगा, कि copper आपका एक electron lose करके copper plus बना रहा है, लेकिन delta G कैसा हो जाएगा, delta G अब म delta G का relation electrode potential के साथ लिखूँ, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, minus NF E cell, तो उसकी वदद से क्या होगा, minus 2 into F into E naught copper 2 plus 2 copper, और इसके लिए मैं क्या लिख सकता हूँ, delta G को मैं क्या लिखूँगा, minus of minus, क्योंकि यहाँ पे भी मिरे पास minus है, तो मिरे को यहाँ पे भी minus लिखना पड़ 1 into F into E naught copper plus 2 copper, अब अगर इन दोनों reaction को मैं add कर दूँ, यह वाली reaction और यह वाली reaction, इन दोनों को अगर मैं add कर दूँ, तो मुझे यह reaction मिल जाएगे, तो अगर मैंने इन दोनों reaction को add करा, तो मुझे क्या मिलेगा, मेरे साथ में यह copper और यह copper cancel हो जाएगा, और यह 2 electron और यह 1 electron cancel होके एक electron बच जाएगा, तो मेरी final reaction क्या होगी, copper 2 plus plus 1 electron will give me copper plus, और मुझे इसी reaction का E not डूढ़ना है इस reaction के delta G को मैं बोलता हूँ delta G3 not which is equal to what? which is equal to in दोनों का sum which is delta G1 not plus of minus delta G2 not अगर यहाँ पर अब मैं values डालने लगू तो delta G3 not को मैं कैसे लिख सकता हूँ? delta G3 not को मैं लिख सकता हूँ, minus 1 into F into E not, copper 2 plus 2, copper plus, और यह किसके बराबर होगा? यह मेरा बराबर होगा minus 2 into F into E not copper 2 plus 2, copper minus of minus plus, plus 1 into F into E not, copper plus 2, copper इस तरीके से, अब बस मुझे values put in करना है, क्योंकि F F और F मेरा cancel हो जाएगा तो मेरी value क्या हो जाएगी? minus of E not, copper 2 plus 2, copper plus is equal to what? minus 2 into E not, copper 2 plus copper की value क्या है? E not copper 2 plus 2, copper की value है 0.34 volt plus E not, इसकी value क्या है? 0.552 into 0.522 तो जब आप इसको solve करेंगे तो आपका answer आएगा E not, copper 2 plus 2, copper plus is 0.158 volt तो आपका यहाँ पे final answer यह है तो आपने अभी screen पे अपना chemistry का दूसरा question देखा था इस question में हमें intermolecular interactions के बारे में पूछा है हमें यह बोला है कि इन species के intermolecular forces को order में arrange करें यह order आपका increasing भी हो सकता है decreasing भी हो सकता है तो यहाँ पे हमें इन तीनों को arrange करना है तो यहाँ पे हमें कैसी कैसी species दिये हमें iron dipole, iron iron और dipole dipole तो सबसे पहले हम देखते है iron iron तरीके का interaction किस में होता है iron iron तरीके का interaction आपका NaCl type compounds में होता है मतलब की ionic compounds में जहाँ पे एक iron दूसरे iron के साथ में interact कर रहा है तो यह क्योंकि आपके pure charges है तो यह आपके बहुत ही अच्छे से एक दूसरे से attract करते है फिर हम देखते है iron dipole interactions तो iron dipole किस में होता है मान लीजे इसी NaCl को अगर मैंने इसी NaCl को अगर water में dissolve करा तो क्या होगा यह Na plus आपके water में जो oxygen है water में जो oxygen है इसके साथ में interact करेगा और इस oxygen और hydrogen पे आपका dipole moment है कि यहाँ पे क्योंकि oxygen जादा electro negative है hydrogen से तो उसके उपर एक delta negative आएगा और इसके उपर एक delta positive आएगा तो इस तरीके के interactions को हम iron dipole interaction बोलते है अब क्योंकि यह pure charges यहाँ पे नहीं है यहाँ पे सिर्फ मेरे पास एक ही pure charge है और दूसरा partial charge है तो यह interaction आपका इससे कम होगा तीसरा मेरा है dipole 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 किस तरीके से होता है अगर मान लीजिए मैं दो HCl के molecules लूँ तो इस HCl के molecule में क्योंकि chlorine आपका बहुत ज्यादा electronegative है as compared to hydrogen तो यहाँ पे एक dipole आपका generate होगा कुछ इस तरीके से ऐसा ही dipole आपका इसमें भी generate होगा which is what delta plus and delta minus तो यह आपका interaction होगा इस तरीके से अब क्योंकि यहाँ पे partial charges का interaction है तो यह interaction आपका इनसे और भी कम होगा तो यहाँ पे आपका order क्या होगा यहाँ पे आपका order होगा सबसे अच्छा है iron iron फिर iron dipole फिर dipole dipole आपने अपने screen पे अभी जो question देखा है उस question में आपको group 17 दिया है क्या fluorine, chlorine, bromine और iodine और आपको electron gain enthalpy की values दिये आपको यह बताना है कि कौन सी value किसकी हो सकती है अब of course आप में से बहुत लोग यह सोच रहे होंगे कि हम यह values को कैसे याद रखेंगे actually आपको यह याद नहीं रखना है आपको बस इनका trend याद रखना है तो अगर आपको electron gain enthalpy का trend याद है तो आपको यह पता होगा यहाँ पे एक exception भी है क्या fluorine और chlorine में हमारा generally expectation क्या होता है कि fluorine की electron gain enthalpy सबसे जादा होनी चीए लेकिन किसकी होती है वो होती है chlorine की तो इसका मतलब यहाँ पे जो सबसे बड़ा नंबर है वो आपका belong करेगा chlorine को तो chlorine की electron gain enthalpy क्या होगी minus 349 फिर आपका chlorine आता है तो जो second highest number है वो आपका fluorine को belong करेगा फिर bromine तो जो third highest number है वो आपका bromine को और जो सबसे last सबसे जो छोटा नंबर है numerically वो आपका iodine को belong करेगा तो यहाँ पे आपका answer क्या होगा आपका answer वो order होगा जहाँ पे पहला नंबर आपका 333 होगा फिर 349 फिर 325 और last में 296 तो आपने अपने screen पे अब जो next question देखा है यह question में आपको यह तिनों compounds दिये और इनका order of PKB पूछा है तो सबसे पहले PKB जानने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए PKB जानने के लिए हमें basicity के बारे में पता होना चाहिए क्योंकि जितना basic आपका compound होगा उतना ही जादा उसका KB होगा और उसका PKB उतना ही कम होगा तो अब इन टीनों में सबसे जादा basic कौन सा होगा अगर हमें basicity चेक करनी है तो हम इनके conjugate acid की stability को चेक कर सकते है तो अगर मैं इनके conjugate acids बनाऊ मान लिजिए कि ये जो guanana dine है ये आपका conjugate acid लेके एक H accept करके यहाँ पे आपका plus charge बनाता है उसी तरह ये भी आपका एक H plus को accept करके आपका यहाँ पे plus charge बनाएगा उसी तरह ये भी आपका और एक H को accept करके यहाँ पे plus charge बनाएगा तो अब आप इन तीनो conjugate acids को compare कर सकते हैं कैसे ये वाला conjugate acid आपका सबसे जादा stable होगा क्यों? क्योंकि इसके maximum resonating structures है इस तरीके से और फिर यहां से वो यहां पे भी resonance कर सकता है तो इस तरीके से ये वाला आपका सबसे जादा stable है फिर आपका ये वाला होगा क्यों? क्योंकि ये भी यहां से आपका resonance में जा सकता है लेकिन ये आपका कहीं से भी resonance stabilized नहीं है तो इसका मतलब सबसे जादा stable कौन सा है? आपका ये है, फिर ये है, फिर ये है इसका मतलब सबसे जादा basic कौन होगा? सबसे जादा basic होगा आपका A फिर होगा आपका C फिर होगा आपका B अब हमें basicity का order पता चल गया है तो मेरा PKB का order क्या होगा PKB का order इसका reverse होगा कि सबसे सबसे जादा PKB होगा B का फिर होगा C का फिर होगा A का तो यह हो गया आपका PKB का order तो आपके सामने अभी जो question देखा है, हम इस question की बात कर रहे हैं, जिसमें आपका 1-methyl-ethylene oxide, अगर इसको मैंने excess HBR से react कराया, तो मुझे क्या product मिलेगा, हमको यह जानना है, तो यहाँ पे अप इसको देख सकते हैं, अब इसकी reaction कैसे होगी, आप सबको पता है, oxygen के उपर lone pair ह तो यह lone pair जाके आपके H के उपर attack करेंगे, तो क्या बनेगा, तो मेरा यह compound बनेगा, इस तरीके से, और oxygen के उपर एक plus charge आएगा, अब oxygen के उपर plus charge आना oxygen के लिए desirable नहीं है, तो वो इसको break करने की कोशिश करेगा, लेकिन कैसे, यह BR- आपका इस point पर attack करेगा, और इस तरीक इसे यह खोल देगा, तो अगर मैं यहाँ पर इसको numbering दूँ, कि इसको मैं first carbon बोलू, इसको second और इसको third, तो यह कैसे होगा, कि यह BR- मेरा second carbon के उपर जाके attach होगा, तो यहाँ पर 1, 2, 3, ऐसे मैंने 3 carbon बना दिये, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, वन पर मेरा कुछ भी substitute attached नहीं है, 2 पर मेरा BR attached है, और 3 के साथ मेरा यह OH जा रहा है, तो यह OH मेरा यहाँ पर आएगा, लेकिन यहाँ पर हमारे पास HBR कैसा है, हमारे पास HBR access में है, तो इसका मतलब क्या होगा, कि और एक HBR आपका attack करेगा, और वो इसको replace करके, आपका फिर से BR बना देगा, इस त आपने अभी तक हमारे app को download नहीं किया है, description में देगे link से, आज ही हमारे app को download करें और जिनोंने हमारे अपको download कर लिया है, google play store पर जाकर, हमारे app को review ज़रूर करें